India versus Afghanistan test से पहले Virat Kohli ने तो अपना नाम वापस ले लिया है, लेकिन अब सवाल यह है कि उनको रिप्लेस कौन करेगा। Virat Kohli चले गए, एक तरफ हैरी ब्रूक चले गए। Virat Kohli ने अपना नाम विड्रॉ करके कहा कि फॉर सम पर्सनल रीजन वो पहले दो मैचेस में नहीं रहेंगे। वहीं दूसरी तरफ हैरी ब्रूक ने कहा कि वो फॉर सम पर्सनल रीजन पूरी सीरीज में नहीं रहेंगे। तो इंग्लैंड के लिए obviously it's a big blow कि हैरी ब्रूक अचानक से इस तरह से गायब हो जाते हैं। जो भी पर्सनल रीजन होगा उस पर उनका ज्यादा फोकस है, और दूसरी तरफ Virat Kohli जो उनका पर्सनल रीजन है पहले दो टेस्ट मैचेस में वो वहां ज्यादा फोकस करेंगे। अब replacement उनका कौन बनकर आएगा, तो दो नाम हैं जो अभी काफी चर्चा में है जो replacement बनके आपको दिख सकते हैं। पहला नाम चेतेश्वर पुजारा का है, लेकिन पुजारा जो है वो तीसरे नंबर पर खेलते हैं। तो सवाल यह है कि अगर आप पुजारा को रिप्लेस करके लाओगे तो फिर वो जगह जहां पर फोर्थ प्लेस, जहां पर कोहली आते हैं, वहां पर कौन खेलेगा? तो क्या वहां पर शुभमन गिल खेलेंगे? क्योंकि अगर आप देखोगे तो Rohit Sharma स्टार्ट करेंगे, यशस्वी उनके साथ रहेंगे। शुभमन गिल एक्सपेक्टेड था तीसरे नंबर पर, बट शुभमन गिल अब हो सकता है चौथे पर आए अगर आप चेतेश्वर पुजारा को लेकर के आते हो, क्योंकि चेतेश्वर पुजारा सौराष्ट्र के लिए काफी अच्छा खेल रहे हैं, रणजी ट्रॉफी में काफी जबरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं, हाल ही में उन्होंने बीस हजार रन भी पूरे करे हैं, तो काफी अच्छी टच में है, इंडियन सॉइल पर खेल रहे हैं। तो अभी इस टाइम पर शायद चेतेश्वर पुजारा से बेहतर नाम और दूसरा कोई नहीं होगा तीसरे नंबर के स्लॉट के लिए, लेकिन Virat Kohli जो है वो फोर्थ पर खेलते हैं, तो चौथे नंबर के लिए शुभमन गिल एक नाम हो सकते हैं। अब दूसरा नाम जो है वो है Ishan Kishan का। Ishan Kishan एक नाम इसलिए क्योंकि आ, उन्होंने अभी बहुत ज्यादा टेस्ट मैचेस नहीं खेले, चौथे नंबर पर वो खेल सकते हैं, वो कहीं ना कहीं ऋषभ पंत की हल्की सी झलक दिखाते हैं और वो वाला स्टाइल आपको जहां पर इंग्लैंड क्रिकेट खेल रही होगी, जहां पर बैज़बॉल क्रिकेट दिख रहा होगा, वहां पर बहुत जरूरी होगा। उनकी एक हाफ सेंचुरी भी है, अठहत्तर का एवरेज है, हालांकि सिर्फ दो टेस्ट मैचेस तीन इनिंग उन्होंने खेली है, लेकिन इसमें उन्होंने अपने आप को प्रूव किया है कि वो टेस्ट मैचेस में भी खेल सकते हैं और उन्होंने भी अपना नाम वापस लिया था। उन्होंने भी साउथ अफ्रीका सीरीज से अपना नाम वापस ले लिया था, उनको थोड़ा सा रेस्ट चाहिए था, लेकिन उसके बाद काफी कॉम्प्लिकेशन जरूर आई है। बात तो यहां तक आ गई थी कि अब उनको जाकर के फर्स्ट क्लास में परफॉर्म करना पड़ेगा तब उनको जगह मिलेगी, लेकिन ऑल ऑफ सडन ये Virat Kohli का नाम विड्रॉ करना एक सवाल खड़ा कर देता है कि अगर विराट नहीं तो फिर कौन? क्या चेतेश्वर पुजारा उस जगह पर आएंगे तीसरे नंबर पर और चौथे पर शुभमन गिल खेलेंगे, या फिर शुभमन तीसरे पर ही खेलेंगे और चौथे पर Ishan Kishan खेलेंगे? ये दो बड़े नाम हैं जो आप आने वाली सीरीज में देख सकते हो, क्योंकि अभी BCCI ने नाम अनाउंस नहीं किया है, विराट Virat Kohli की replacement अनाउंस नहीं करी है टीम ने। तो ये देखना काफी इंटरेस्टिंग है कि विराट दो मैचेस में जो नहीं है, क्योंकि अगर आप दो मैचेस में चेतेश्वर पुजारा को लेकर के आते हो, शुभमन गिल को आप नीचे रखते हो और गिल भी परफॉर्म कर देते हैं और पुजारा भी परफॉर्म कर देते हैं, तो फिर सवाल होगा कि आप किसको बिठाओगे। और गिल जिस तरह से लगातार टेस्ट में फ्लॉप होते आ रहे हैं, अगर वो परफॉर्म नहीं करते हैं तो उनका उनके लिए परेशानी बढ़ जाएगी, क्योंकि आप पहले ही देख चुके हो, आपने गिल को टी ट्वेंटी में चॉइस नहीं रखा है। आप गिल से ऊपर प्रेफर कर रहे हो यशस्वी को, आप ओडीआई में ऑब्वियसली रखोगे because he is a beast there, लेकिन टेस्ट क्रिकेट में फिर गिल बाहर हो सकते हैं। तो खैर देखते हैं Virat Kohli को रिप्लेस कौन करता है, और जो भी अगर कोई बड़ा नाम उनको रिप्लेस करेगा तो दो मैच के बाद अगर वो परफॉर्म कर देता है तो क्या Virat Kohli के वापस आने के बाद कुछ हेर फेर हो सकता है? तो आपको क्या लगता है Virat Kohli की replacement कौन बेहतर है? क्या Ishan Kishan एक बेहतर replacement है, उनको मौके बहुत कम मिले हैं, दो टेस्ट मैचेस कुल खेला उन्होंने, या फिर चेतेश्वर पुजारा जो लगातार रन बरसा रहे हैं, दोनों में से कौन, या फिर दोनों? जी हाँ, दोनों भी हो सकते हैं, एक तीन नंबर पर और एक चार नंबर पर, और हो सकता है शुभमन गिल को रेस्ट दिया जाए। तो क्या देखते हैं कि जो टेस्ट सीरीज होने वाली है, विराट के बाहर जाने के बाद जो स्क्वाड जो है, जो प्लेइंग इलेवन है, वो थोड़ी सी हिली हुई जरूर दिख रही है। अब कौन सा वो खिलाड़ी है जो इन होता है और किस खिलाड़ी को शुरू के दो मैचेस में मौका मिलता है, आपको क्या लगता है? जो भी आपको नाम लगते हैं अपनी राय मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।